अब तक आपनी देखा अगोरी अस्तियत में बहमनी सल्तनत का कुप्तिचर है जिसका प्रियोजन महराज श्री कृष्ण देवराय की अनपस्तिती में विजयनगर पर हमला करना है और इस साजिश के तहट वो तथाचार्य को बरगला कर रामा को मृत्यु दंड दिलवाते हैं मंत्री दिमारसू ऐसा होने पर श्री कृष्ण देवराय क्या कर सकते हैं ये तथाचार्य को बताते हैं जिससे तथाचार्य परिशान हो जाते हैं अब आगे पंडित रामकृष्ण ये युक्ति अवर्ष्य काम करेगी आप देखेगा आचार्य स्वयम आपको राज दर्बार में बुला कर आपका दंड रक्त करने वाले ये कहकर कि उन्होंने आपको शमादान दिया है ये तो होना ही है मंत्रीवर और हां वो दायवाय बाबा के विशय में आपका संदे बिल्कुल सही है हमने परताल करवाई है उसकी किसी साधु अगोरी का तो इतियास नहीं निकलता उसका हमें तो ये लगता है कि वो एक बहरूपिया है जो किसी और मंशा से यहाँ पर आया और यदि ऐसा है तो हमारे विजय रगर राज्य की सुरक्षा के लिए हमें सचेत रहना होगा पंडित रामकृष्णा वो भी हम रहेंगे मंत्रीवर संदिग्द व्यक्ति और दो मुए सर्प पर कैसा भरोसा परूंतु उससे पहले फिलाल समय है आचारे महोदय के सर से ता अपी की कमी थी जी अकेला छोड़ दीजी कुस्साम के लिए बड़े क्रिपा होगी आपके रभू क्या बात है आप अध्यंत चिंति प्रतीत हो रहे हैं यह यह भी आपका कोई रचाय हुआ स्वांग है अगर इस चिंता जल्दी से नहीं मिटाए गई तो इस चिंता में ब क्रिंक करूणा दया शमा यह सही है यही ठीक है यह मात रुपाय है हमारे जिमित पंजने का हम पंडित रामाकिष्णा को ख्रमा तान देंगे शमादन अर्थात कुछ दन नहीं, कुछ दन नहीं, अर्थात पंदित रामा किष्णा जवित, पंडित रामा किष्णा जवित, अर्थात हम जवित, मिल गया, मिल गया, हो गया, हो गया हमारी समस्चा के निदा, जै हो, तथाचारे के बुद्धी, जै हो, बुलाओ, अभी क् हम पंडित रामाकिष्णा को जीवन्दान देंगी अले मुर्कों जाओ दर्वार बुलाओ जी करो जी जाओ हम पंडित रामाकिष्णा को ख्रमादान देंगी हमने ये ततकाल सबा इसलिए बुलवाई है ताकि हम एक अतियन्त आवश्यक घोशना कर सकें देखे बात ही है हमने बहुत सोचा जब सोचा तो ये बोध हुआ कि पंडित रामाकिष्णा को दिया गया दंड एक साधारन आम अपराधी के लिए तो उचित थे परन्तु पंडित रामाकिष्णा जिनोंने इस दर्वार में आई कईम बड़ी बड़ी गुथियों को सुझाया है राजदर्वार की बहुत स्यवा की वैसे विक्ती के लिए कम से कम एक बार तो प्राणदान बनता ही है अंतताय हम इस निरने पर पहुंचे है पंडित रामाकिष्णा को दिया गया मृत्यु दंड वापिस लिया जाए और पंडित रामाकिष्णा को शमदान दिया जाए किंतु कोई किंतु विंतु नहीं हमने जो कह दिया जो कह दिया पंडित रामाकिष्णा यहां, आपको कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। एक छीन्त तक नहीं आने देंगे हम आपको। हाती तो क्या। हमारे इस दर्बार में स्थापित रहते, एक छीन्त तक आपको नहीं काड़ सकती। सिभायोग। पंडित रामा किष्णा को बंधन मुक्त किया जाए। ठैरिये। ततकालिक महाराज, मैं आपके इस प्रेम और स्ने का हरिदय से आप भारी हूँ। परंतु क्षमा करें, मुझे आपका क्षमादान नहीं चाहिए। नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए। क्योंकि मैं अपराधी हूँ ततकालिक महाराज, मुझे अपराध हुआ है। मेरे कारण एक साधारन भोला भाला मनुष्य कुत्ता बन गया। कितना बड़ा पाप हुआ है मुझे। नहीं नहीं, आप तो मुझे हातियों से कुचलवाईए। दंड दीजे मुझे, मैं इसी योग्य हूँ। चलिए, चलिए, मुझे वापस कारवास ले चलिए। रुकिये, रुकिये, सुनिए, क्या कर रहा है आप। आप तो संग मित्य बड़े पंडित, शास्त्रों की ग्याता है। क्या लिखा है शास्त्रों में। संसार का सबसे बड़ा दान, ख्रमादान होता है। ते रहिए हैं आपको, रख लीजे, रख लीजे। नहीं दात्कालिक महाराज। उन्ही शास्त्रों में ये भी लिखा गया है कि न्याय की द्रिष्टी में सब समान होते हैं, जाहे कोई भी हो, कोई बढ़ा चोटा नहीं होता। इस संसार में न्याय करतवय से बढ़ा और कोई करतव नहीं होता। आपने मुझे दंड सुना कर अपना करतावे निभाया, अब मैं उस दंड को भोग कर अपना करतावे निभाऊंगा. इसलिए मुझे आपकी ख्षमा नहीं चाहिए. क्या शास्त्रार्त कर रहे हैं आप पंडित्रा अभाकृष्णा, कहरे नाप से, मान लीजे हमारी भाद, खुलवाई अपने बंदन, रख लिजे ख्षमा दान, रख लिजे. नहीं चाहिए. क्यों नहीं चाहिए, देना होगा आपको, क्ये हम, आपके महराज, अफ़चार एक आदिश. आप ही के आदेशों का पालन कर रहे हों, तातकालिक महराज, मृत्यू दन तो आप ही नहीं दिया था, ना? शमादान दे रहे हैं, ना? पहला आदेश पहले, पहले प्रांड दूँगा, उसके बाद दूसरे आदेश का पालन करूँगा. प्रांड ही चले गए, तो प्रांडान का उचित्त्य क्या रह जाएगा? यह तो मृत्यू दन देने से पहले सूचना चाहिए था, ना? आद तो कर रहे हैं न, भूल का सुधार? नहीं, मुझे तो दंड भोगना है, मुझे प्रांड देने ही है. भगवान, यह पंडित हमारे प्रांड लेकर इमानेगा. विखी, आप समझ नहीं रहे हैं. आप नहीं समझें तक कालिक महराज, यदि मुझे मृत्यू दंड नहीं दिया गया न, तो विजय नगर की न्याय प्रणाली को बहुत बड़ा दोस्ट लगेगा, आप दंड दीजिये मुझे. महराज, आप को इस अपराधी की बात मान लेनी चाहिए. मैं जानता हूँ, आप विशाल हिर्दय वाले हैं, परन्तु न्याय आखिर न्याय होता है. नहीं. मैं बाबा की बात से पूर्णता सहमत हूँ, मुझे हाथियों के पैरों से गुचलवाईए. नहीं. मैं तो कहता हूँ, आमावस की रात की भी प्रतिक्षा क्यू करें? मुझे अभी इसी क्षण मृत्यू दंड मिलना चाहिए. अरे, देखिये, हम आपसे विन्ति कर रहे हैं. हाथ जोड रहे हैं, हाथ जोड रहे हैं. मांजे ही हमारी बात. ले लिजी एक्षो मादान. मैं अभी तो आपके आगे हाथ जोड रहा हूँ, कदापी नहीं, मृत्यू दंड तो मैं ले कर रहूंगा. चलिए. हाँ. अरे, रुकिये, सुनिये तो साहिब, हमारी… चाकरेम, परवाद आना इसा. गुरुजी, आपको कौन सी लकड़ी पसंद है, चंदन की या शेषम की, बताइए. क्यों? गुरुजी, आपका अंतिम संस्कार होना है न, आपकी चिता उठने वाली है, हैं? बहुत शातिर है, पंडित रामा. उससे भी कहीं ज्यादा जितना हमने उसे आका था. हमारे एक मात्र मोहरे तथा चारे के कदम भी लड़खडाने लगा. उस रामा की वज़ा से जरूर खिचड़ी पक रही है उसके खुरापाती दिमाग में. वक्त का तकाजा यही है कि और हमें वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए. तो अब क्या एरादा है हुसूर का? वक्त आ गया है आसिफली, अब और इंतजार नहीं. विजय नगर पर हमला दो दिन बाद नहीं, बलकि कल ही करना होगा. बहुत जल्दी है ना उस पंडित को मरने की, तो कल पंडित जाएगा स्वर्थ. और विजय नगर पर होगी हमारी हुकूमत. हमें अपने पूरी ताकत, पूरी शिद्दत जोग देनी होगी इस जंग में आसिफली. कलनेस्तान अबूत करके रख देना है विजय नगर का जर्रा जर्रा. युद्द की तैयारिया करो, हतियार तैयार करो, घोडे तैयार करो. और जाकर एलान कर दो, कि युद्द कल ही होगा. जाओ! जी उजूर। पस, एक बार विजय नगर हमारे कबजे में हो जाए, उसके बाद पूरा दक्षिन भारत हमारे सुल्तान के कदमों में होगा, फिर पूरा भारत! अब बचा ले, पंडित रामा, अपने विजय नगर को. अरे, तू क्या बचाएगा? तू तो कल खुद को नहीं बचा पाएगा. येस! हाहा! कहा सुनाक्षमा कीजेगा, मंत्रीवर? आप जानते हैं कितना सम्मान करता हूं मैं आपका, कितना मानता हूं मैं आपको, कितना उचा स्थान है आपका मेरी नजरों में. पंडित्रामकृष्ण इस समय ऐसी समभाते क्यों कर रहे हैं आप? मखन लगा रहा हूं मंत्रीवर, अब जो करना है आप ही को करना है, संभाल लीजिएगा. आप निश्चिंत रहे हैं पंडित्रामकृष्ण हम आपको कुछ नहीं होने देंगे. इस पाखंडी बाबा को अपनी सही जगा पुचाना है और इस नाटक का समापन करना. और यह सब आप करेंगे कब? अभी करना है? नहीं, नहीं, अभी करने के क्या विशक्ता है? आने दीजे हाथियों को, गोचल जाने दीजे मुझे, उसके बाद जो करना आराम से कीजेगा, है कि नहीं? हम समझ गाए, पंडित रामकृष्ण, हम समझ गाए. चलिए, प्रारम करते हैं. हाँ, चलिए. पंडित रामकृष्ण, को इतना बड़ा दंड कैसे दे सकते हैं? हम कहां दे रहे हैं इने दंड? श्रम ले रहे हैं? घरासू क्या हमारा समझाते समझाते कि हमने ख्रमादान दे दिया है. कोई वक्षक्तन या दंड भोगने की. पर यह माने तब ना? यह सब आपके इन बाबा के कारण हो रहा है. आप इनकी बात मानकर बहुती गलत और बहुती बड़ा निर्णे लेने हैं. इसकी बातों में ना आना राजन. यह यह नहीं. इस पंडित के दुष्ट ग्रह बोल रहे हैं. विघन डालने का प्रयास कर रहा है. और विलंब किया तो अनर्थ हो जाएगा. ततकाल का रिवाई हो इस दंड की. यह सही कह रहे हैं ततकालिक महराज. बुलाईये शीक्र हाथियों को और कुचलवाईये मुझे. शमाधान ले लो, शमाधान ले लो. अलाख निरंजान. कोतवाल, बुलाओ हाथियों को. यह बहुत गलत कर रहे हैं ततकालिक महराज. इस जोंगी बाबा के बातों में आकर आप अपने सर्वनाश कर रहे हैं. जोंगी कहता है हमें, एक अगोरी पर लांचन लगाता है. सब कुछ भस्म करके रख देंगे, सब कुछ. अलाख निरंजान. यह प्रपंच, अमारे ततकालिक महराज को दिखाईए. वही सहेंगे आपके यह चोचले. अब भी आखों पत्टी बांद के खड़ें, ततकालिक महराज, समझने का प्रयास कीजिए. यह पाखंडी आपकी आखों में धूल जोगरा है. प्रपंच से बाहर निकलने का और दुष्रों को सबक सिखाईए. माम आप उसे सफलता देना, मेरे बच्चे को कुछ मत होने देना. अलाख निरान जान! यह बंदू! यह क्या हो रहा है, रामा? कुछ करना? अले, एर्ची स्थीती में मैं क्या करूँ? मुझे बड़ा डर लग रहा है, कुछ छुल्टा सीधा हो गया तो. अले, कभी तो शुप शुप बोला के बंदू, चुपो कर बैट! बंदू रामकृष्णा, आप तूस्ता है! बंदू रामकृष्णा! अलो, कुणि रामकृष्णा! पंदू रामकृष्णा! पंदू रामकृष्णा, आप ठीक तो है? हाँ, मंत्रीबर, बहुत बहुत अन्यवाद. अब आएगा खेल म्यानन्द. चलिए! ये खेल नहीं है, पंदू रामकृष्णा. आज अनर्थ हो सकता था. मेरी आँखों में उस दायबाय बाबा ने बसमुदाल दी थी. अगर एक शण की भी टूटी हो जाती, तो आपकी जान जा सकती थी. आप अपने जीवन को… कुछ नहीं होता, मंत्रीवर. माह कुछ होने ही नहीं देती. मंत्रीवर, जहां विश्वास होता है, वहां भै कैसा? और जहां भै होता है, वहां विश्वास कैसा? हम अपना कर्तव्य निभा रहे हैं, मंत्रीवर. अपने इस राज्य को बाबा जैसे मक्कार और पाखंडी लोगों से बचा रहे हैं और यदि इस धर्म, इस कर्तव्य, इस दायत्व में मुझे कुछ हो भी जाए तो इससे बड़ा सौभागी और क्या होगा मेरे लिए? तो पंडित रामकृष्णा, अब आगे क्या विचार है? अब समय है इस धूंगी बाबा को सबक सिखाने का और उतारनी है आचारी की आखों से वो पट्टी जिसके करन ना उन्हें कुछ दिखाई दे रहा है ना कुछ सुनाई आखिरकार ये पंडित रामकृष्णा नाम का काटा हमेशा के लिए हमारे रास्ते से साफ हो ही गया अब अगली बारी उस बेवकूफ तथा चारी की है जहर मिली खीर भेजी जाएगी बुद्डा खीर खाएगा और हमेशा के लिए इस भरी दुनिया से रुक्सत हो जाएगा अब क्या करें पंडित रामकृष्णा इन्होंने तो आचारिया को मार्मी की योजना बना ली है आचारिया को बचाएगा यह यह इस दूंगी बाबा को समख सिखाएगा तो दोनों महत्वपोन है मंत्रीवर कुछ तो करना होगा क्या करेंगे पंडित रामकृष्णा और उससे बड़ा प्रश्न है कैसे आप तो उनके लिए मर्चुक है ना तो आप स्वर्ग से कैसे हो गया यह सब यह कुई आयू नहीं थी आपकी इस तरह चले जाने की बगवान जानता है कितना आधर कितना सम्मान करते थी हम तुमारा पंडित रामा किश्णा अब क्याला आप जूट बोलने से गुरूजी अब यह जूट आपको कौन सा सुनने वाला है हां थोड़ अरंतु इस कर्थ यह नहीं था कि हम आपकी मृत्य उचाते थे ना कदापी ने थे बहुत याद आएगी आपकी पंडित रामा किश्णा गुरूजी जो भी बोलिये सो समझ के बोलिये अरे क्यों यह यह पंडित यहां कौन सा है जो हमारी बात सुन लेगा चला गया बेचा गुरूजी मैंने सुना है कि मिर्त्यों के बारा घंटे तक आत्मा कहीं नहीं जाती अपने आज पास रहती है हां और सब कु सुनती है देखती भी है अधरी गुरूजी दुखी नहीं होते तो तेरे तोस्ते उड़ा देते याज है क्या हो गुरूजी हमने अभी रामा के चित्र में रामा को देखा गुरूजी कैसी बात करते हैं चित्र रामा का है तो रामा जी दिखेंगे ना चित्र में दो दो रामा थे एक चित्र वाला रामा और एक एक और रामा ये ये कई कई रामा का बत तो नहीं था अब देखिया अचारे मैं आपको कैसे कैसे सब जगे दिखता हूँ